बुर दुबई मार्केट में एक स्कैम हुआ बहुत तगड़े वाला, और उसके बाद जब हमने वो पूरा गूगल पे चेक किया तो एक के साथ नहीं, मतलब हज़ार से ज़्यादा लोगों के साथ वो चीज़ स्कैम हो चुकी थी दुबई में। तो आपको मैं वीडियो के थ्रू इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें भी ये चीज़ नहीं पता थी। और आखिरी में बिल पता है कितने का बैठा? बाईस सौ दिरहम का, यानी forty four thousand rupees Indian currency में। तो यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है twenty six February two thousand nineteen. Dubai में है मेरा फिफ्थ डे। मेरा नहीं, एक्चुअली हम दोनों का, मयंक और मेरा। वो अभी थोड़ा बाहर गया हुआ है किसी काम से। आज का दिन थोड़ा चिल्ड आउट होने वाला है, मतलब ज़्यादा हम जगह घूमने नहीं जा रहे। पहले हमने सोचा था दुबई फ्रेम घूमने जाएंगे, लेकिन उसकी हम टिकट बुक कराना भूल गए एक दिन पहले, और आज जाके वहाँ पर अब मन नहीं कर रहा क्योंकि यार आज आखिरी दिन है, कल हमें दिन में निकल जाना है इंडिया। तो दुबई तो पास में ही है, इंडिया के आते रहेंगे। लेकिन भाई साहब जितना मैंने खर्चा दुबई में किया है ना, सच्ची बताऊं तो वो मैंने पूरा का पूरा अपने गैजेट्स में ही रिकवर कर लिया। मतलब इतनी चीज़ें मैंने खरीदी है ना, वो आपको मैं दिखा दूंगा अनमोल जायसवाल वाले चैनल पे कि क्या क्या खरीदा और कितने कितने का खरीदा और उसमें इंडिया और यहाँ के रेट्स में कितना फ़र्क है। मतलब मैंने लगभग डेढ़ लाख के आसपास की शॉपिंग करी होगी और वो इंडिया में होगी शॉपिंग दो से ऊपर की। तो मतलब मैंने सत्तर अस्सी हज़ार रुपये बचा लिए और सत्तर अस्सी का तो मेरा खर्चा भी नहीं आया पाँच दिन दुबई घूमने में। तो अगर आप एक यूट्यूबर हो, काफ़ी चीज़ें खरीदना चाहते हो तो आ जाओ दुबई, आपके बहुत पैसे बच जाएंगे। और हाँ, अभी आपने जो लास्ट वीडियोस देखी होगी उस पर मैं एक अपार्टमेंट में रह रहा था मयंक के साथ, लेकिन हमने लास्ट दिन एक फाइव स्टार होटल बुक किया है। और ये एक्चुअली पूरे दुबई का चीपेस्ट फाइव स्टार होटल है, मतलब इससे सस्ता फाइव स्टार होटल पूरे दुबई में कहीं नहीं है। इसके हमने पे करे अराउंड कितने, पाँच हज़ार कुछ रुपये पे करे है शायद से, टैक्सीज वैक्सीज लगा के जो भी है देख लेना। और ये हमने बुकिंग करी है वही बुकिंग डॉट कॉम से, लेकिन कैश करो के थ्रू। कैश करो क्या है वो आपको मैंने बता रखा है, फिर से मैं आपको समझा देता हूँ। लेकिन भाई अगर आप दुबई आ रहे हो ना, ये वीडियो एंड तक देख लेना, क्योंकि इसमें मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ, दुबई के स्कैम्स के बारे में। एक्चुअली स्कैम्स भी नहीं है, एक ही स्कैम है वो। और हमारे होटल में जो जिवोरा होटल है उसमें एक बंदा रुका हुआ था इंडियन, उसके लगभग पचास हज़ार रुपये लुट गए उस स्कैम के चक्कर में। और वो दूसरी कंट्री में कुछ कर भी नहीं सकता, कंप्लेन वगैरह भी नहीं कर सकता। और सेम ही स्टेट मतलब सीन ना मयंक के साथ भी हो रहा था, मतलब हम जब मार्केट में थे तो क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो सब मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। लेकिन मैं आपको कैश करो के बारे में बता दूँ कैसे आप फ्लाइट टिकट्स, होटल बुकिंग पे अच्छे खासे कैशबैक कमा सकते हो। उसी के साथ साथ आप शॉपिंग करते हो तब भी आप कैशबैक कमा सकते हो। तो भाई देखो, सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए कैश करो के लिंक पर क्लिक करना है, वहाँ से डाउनलोड कर लेना है आपको। फिर आपको बेसिक साइन अप करना है, नाम, email address, mobile number, O T P डाल के, या सीधा आप फेसबुक से भी लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे कि आपको सीधा पच्चीस रुपये का साइन अप बोनस मिल जाएगा अगर आप मेरे लिंक के थ्रू कर रहे हो। ये फ्री फंड का बिल्कुल। और आपको देखना है कि जो स्क्रीन पे काफ़ी सारे ऑफर्स मिल रहे हैं, अमेजोन पे, फ्लिपकार्ट पे आपको कैशबैक मिल रहा है। लेकिन हमें जैसे बुकिंग डॉट कॉम से बुकिंग करनी है तो आपको ऊपर सर्च करना है बुकिंग डॉट कॉम। फिर वहाँ पर आप देख पाओगे जितनी भी होटल बुकिंग्स है उस पर बुकिंग डॉट कॉम आपको मतलब कैश करो आपको सॉरी छः परसेंट का कैशबैक दे रहा है अगर आप बुकिंग डॉट कॉम से वेबसाइट से बुक करोगे। फिर बुकिंग डॉट कॉम पे क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह का एक पेज आ जाएगा, जो ऑरेंज बटन है उस पर आपको क्लिक करना है और फिर आप सीधा वेबसाइट पे पहुंच जाओगे बुकिंग डॉट कॉम की। अब आपको नॉर्मली बुकिंग करना है, जैसे इस होटल का नाम है पार्क रेजिस क्रिस्किन होटल, दुबई का सबसे सस्ता ये फाइव स्टार होटल है। तो सर्च करो, बुकिंग करो, डेट वेट डाल के अपना नॉर्मल जैसे करते हो और फिर उसके बाद नॉर्मली पेमेंट करते हो जैसे भी आपने करना होता है हमेशा। और फिर आप जब कैश करोगे अकाउंट में जाकर माई अर्निंग सेक्शन देखोगे तो आपका जो है रिफ्लेक्ट हो जाएगा कैशबैक। लेकिन अभी ये पेंडिंग शो होगा और जैसी थोड़ी देर बाद ये पेंडिंग से कंफर्म में चेंज होगा, आप पूरा का पूरा अमाउंट जो है कैशबैक का वो अपने बैंक में विड्रॉ कर सकते हो। तो जाओ भैया डाउनलोड करो फटाफट से कैशबैक वैशबैक लो और अच्छे में बुकिंग करो। अब मैं छोटा सा एक टूर देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं दूंगा। जिवोरा से थोड़ा सा कम बेटर है ये, लेकिन जिवोरा भी बहुत अच्छा था, ये भी काफ़ी अच्छा है। फाइव स्टार होटल है तो आपको फील फाइव स्टार वाली मिल रही है और सस्ते में मिल रही है, सबसे अच्छी चीज़। तो छोटा सा टूर दे देता हूँ, लेकिन उसके बाद मैं आपको स्कैम्स के बारे में बताऊँगा और यहाँ की दो चार मार्केट घुमाऊँगा, कहाँ कहाँ पे सस्ते सस्ते में क्या क्या चीज़ें मिलती है। जैसे गोल्ड सूक हो गया, वहाँ पे सोना बहुत सस्ता है। इसके अलावा अपना जो मुस्तफ़ा मार्केट हो गई, मुस्तफ़ा नहीं सॉरी मीना बाज़ार है, वहाँ पर मिलता है आपको इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट सस्ती, और भी आसपास दिखाएंगे। और ये अपार्टमेंट से मेरे कुछ पाँच मिनट की दूरी पर था होटल, ये बुर दुबई में पड़ता है। पहले टूर देता हूँ जल्दी से, इतने मयंक भी आ जाएगा फिर। तो देख लो भैया कुछ इस तरह का रूम है, एट्थ फ्लोर पे है ये रूम, एट ज़ीरो थ्री है रूम नंबर। बेड वेड लगा हुआ है यहाँ पर, एक तरह से डेस्क लगा हुआ है, आप चिल कर सकते हो, ब्रेकफास्ट खा सकते हो। लैंप लगा हुआ है, ये वही साइड टेबल्स है, बेड है, बेड काफ़ी कंफर्टेबल है, मतलब किंग साइज़ है। और यहाँ पर है ऑफिस टेबल टाइप का, यहाँ पर आप बैठ के अपना एडिटिंग वेडिटिंग कर सकते हो, जो भी आपको काम करना है। एक यहाँ पर मिरर मिल जाएगा काफ़ी बड़ा सारा, ठीक है ये भी। इसके अलावा यहाँ पर आपको पूरी कॉम्प्लीमेंट्री चाय कॉफ़ी मिलती है, आप जितना मर्जी ले सकते हो, अनलिमिटेड यहाँ पर पूरा का पूरा। और ये है अपना टीवी, टीवी चला के देखेंगे, एंड्रॉयड टीवी है। इसके अंदर कुछ कटलरी वगैरह पड़ी है, अगर आपको ज़रूरत पड़ी है तो खाली है, सॉरी इसमें है कटलरी, वो देखो। तो ये खुलता है पूरा, ये रहा, तो इतना कुछ नहीं है इसमें। बाकी ये पता नहीं यार, एक डोर बंद पड़ा है, ये खुल नहीं रहा है, पता नहीं किस चीज़ के लिए है ये, तो मुझे आइडिया नहीं है इस चीज़ का। बाकी ये है पूरा बाथरूम एंड वार्डरोब एरिया। यहाँ पर एक लग रहा है बड़ा सा शीशा, ये देखो, ये तुम्हारा लौंडा का हाल चाल बा, ठीक है। ये है पूरा का पूरा लॉकर, इसके अंदर वार्डरोब है, अपना पासवर्ड वासवर्ड सेट कर सकते हो, काफ़ी सही चीज़ है ये भी पूरी। एक उससे भी बड़ा मिरर है ये, ये देखो, यहाँ पे बैठ भी सकते हो आराम से पूरा। और ये एक और वार्डरोब है जहाँ पे आयन करने के लिए, ये देखो आयन रखी है। और ये रखा है एक टेबल, ऊपर ब्लैंकेट है एक्स्ट्रा, तकिए वकिए है। इधर से एंट्री होती है, वही की कार्ड मिलता है जो आपको लाइटनिंग के लिए मतलब पावर के लिए यहाँ पे लगाना पड़ेगा। और ये है यहाँ का बाथरूम, बाथरूम काफ़ी सही है, क्लासी है, मतलब ज़्यादा देखो पूरा बाथ टब वगैरह है। मतलब बाथरूम का साइज़ जिवोरा वाले से बड़ा है, लेकिन जिवोरा का भी कुछ कम नहीं था। पूरा हेयर ड्रायर वगैरह, मतलब बेसिक मतलब सब कुछ है यहाँ पर, देख सकते हो आप ये।
पूरा वॉश बेसिन, टॉयलेट सीट है ये ये पता नहीं किस लिए, बच्चों के लिए है शायद से। और यहाँ पर है नहाने के लिए, कहाँ से खुलेगा ये रहा, तो यहाँ पे आप शावर ले सकते हो पूरा। और भाई अगर बाथरूम में बाथ टब हो तो भैया शावर कौन लेगा। अच्छा, इसके अलावा टावल तो दिए हुए हैं इन्होंने दो तीन, लेकिन बाथ रोब नहीं है। और जिवोरा में बाथ रोब भी था। प्राइस दोनों का लगभग हमने सेम ही पे किया, जिवोरा का भी इतना ही था, इसका भी इतना ही था। तो अगर आपको नाम का फाइव स्टार होटल लेना है तो आप ये वाला ले सकते हो, पार्क रेजिस क्रिस्किन होटल। लेकिन अगर आपको सही में लग्जरी होटल चाहिए तो आप जिवोरा में जाओ, है वो भले ही फोर स्टार, लेकिन वर्ल्ड का एक तो टॉलेस्ट है और उसकी फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी है। दो दो बाथरूम है हर रूम में, पूरा किचन भी मिलेगा, यहाँ पर किचन भी नहीं है। तो मैं आपको जिवोरा ही रेकमेंड करूँगा अगर आप पाँच साढ़े पाँच हज़ार का बजट लेकर आ रहे हो दो बंदों का, पर पर्सन वही twenty five hundred twenty six hundred पड़ जाएगा। तो लो भाई मयंक भी आ चुका है। तो दुबई में हमारा जब दूसरा दिन था, हम रह रहे थे जिवोरा होटल में। हमारे साथ वाले रूम में एक इंडियन ठहरा हुआ था, अकेला आया हुआ था वो। तो उसके साथ बुर दुबई मार्केट में एक स्कैम हुआ बहुत तगड़े वाला। और उसके बाद जब हमने वो पूरा गूगल पे चेक किया तो एक के साथ नहीं, मतलब हज़ार से ज़्यादा लोगों के साथ वो चीज़ स्कैम हो चुकी थी दुबई में। तो आपको मैं वीडियो के थ्रू इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें भी ये चीज़ नहीं पता थी। और सेम डे ही मयंक के साथ वो सीन होते होते बचा, मतलब हमें पता चल चुका था इसलिए तो हमने सोचा एक वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए, क्योंकि इंडियन से इंडिया से दुबई बहुत लोग आते हैं और उनके साथ ऐसा स्कैम ना हो। तो पहले आपको समझाते हुआ क्या। अब वो बंदा नॉर्मली बुर दुबई में शॉपिंग कर रहा था, उसके पास एक कोई बंदा आता है, इंडियन ही था वो बंदा भी, अब वो यहाँ पर दुबई में ही रहता है। तो वो ऐसे ही उसको चलते चलते बोलता कि आपका जो ये पेट है ना, एक्स्ट्रा जो बेली फैट है, ये कम करने की ना, मतलब यहाँ पर जो अरब लोग हैं ना, अरेबिक लोग हैं, वो एक जड़ी बूटियों का यूज़ करते हैं जिससे आपका पेट जो है वो बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा। अब भाई हर किसी को इनसिक्योरिटी होती है अपने बारे में, तो वो कहता है ठीक है यार ठीक है सही कह रहे हो। तो वो ऐसे ऐसे लेकर ना उसको बस ये कह के गए कि हम आपकी हेल्प कर रहे हैं, हमको यहाँ पे नहीं रहते, हम इंडिया से ही आए हैं घूमने के लिए। मतलब वो
और हमारा भी मोटा था, हम भी पतले हो गए फास्ट फूड खा खा के, हम भी ऐसे हो गए थे मोटे।
हाँ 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 मतलब ये भी वो बोल रहा था कि पहले मैं ही बहुत मोटा था फास्ट फूड खा खा के, लेकिन मैंने जब से वो दवा मतलब जड़ी बूटियाँ एक महीने लिया मेरा बिल्कुल ठीक हो गया। तो उस बंदे को बोला ठीक है भाई सस्ता होगा कुछ, वो ले गया उसे जनरल स्टोर पे। वहाँ पे सबसे पहले तो उसको कुछ एक लिक्विड टाइप का दिया जो बीस दिरहम का था, यानी चार सौ रुपये। तो उस बंदे बोला ठीक है यार सस्ता है ले लेता हूँ। तो वो जब उसने ले लिया ना, उसके बाद वो लेकर गए उसे एक दवाइयों की दुकान पे। अब कौन सी दवाइयों की, मतलब जो जड़ी बूटियों की दुकान होती है ना, और दुबई में ऐसी दो तीन शॉप्स है, वो वहाँ पर आपको लेकर जाएंगे। और भाई साहब वो आपको इतनी जल्दी जल्दी, मतलब उसने बंदे ने बताया ना, इतनी जल्दी जल्दी सब कुछ उसको घोल घाल के दे दिया। और आखिरी में बिल पता है कितने का बैठा, बाईस सौ दिरहम का, यानी forty four thousand rupees Indian currency में। मतलब उस बंदे के फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ यूं ही लग गए। अब वो चलो उस वक्त वो मना भी नहीं कर पाए क्योंकि इतनी जल्दी जल्दी उन्होंने सब कुछ किया, फटाफट से मिक्स करे जा रहे, पाउडर सा देते हैं वो बता रहा कुछ, और उसमें लिक्विड में मिक्स करके इतनी जल्दी कर दिया, आप बाद में मना भी नहीं कर सकते, मतलब वहाँ से निकल भी नहीं सकते हो। तो अब ये पूरा स्कैम था, वो बंदा इंडियन नहीं था, वो बंदा उन्हीं दुकान वालों के साथ मिला हुआ था, वो एक तरह से टाउट टाउट का काम करता है। तो वो बंदों को लाता है और फंसवा के मतलब ऐसे जो है वो उनका कमीशन रहता है पूरा का पूरा।
चलो मान लिया जड़ी बूटी असली भी थी, असली भी थी, काम भी करेगी।
हम्म
पहली बात तो ये मोटापा हटाने वाली कोई चीज़ होती नहीं है।
हम्म हम्म
वो एप्पल साइडर विनेगर एक बेस्ट चीज़ होती है, आप यूज़ भी कर सकते हो, या कॉफ़ी भी है, जिम जाओ फैट कटर यूज़ करो, सबसे बेस्ट है।
हम्म हम्म हम्म
दूसरी चीज़ जो मान लो असली भी थी पर वो इतनी महंगी नहीं हो सकती भैया, सीधी सी बात।
हाँ बिल्कुल, मतलब चौवालीस हज़ार रुपये उसके एक महीने की डोज में लग गए पूरे के पूरे। ठीक है, अब सेम चीज़ उसके साथ हो गई। जिस दिन उसने बंदे ने हमें ये बात बताई, हम उसी दिन शाम को बुर दुबई गए थे। मैं अपना Lens लेने गया था सिग्मा का, आपने देखी होगी वीडियो। एक बंदा सेम आया मयंक को देख के, इसको कहता कि आपके जो आगे के बाल उड़ रहे हैं ना, मेरे भी ऐसे ही उड़ते थे पहले, लेकिन ये दवाई लगाओ आपके बिल्कुल उड़ना बंद हो जाएंगे।
नहीं पता है वो कैसे बताता, वो ऐसे बता रहा, आप एकदम से मैं चल रहा हूँ पीछे से, हे आ, ये जो आपके बाल है ना ये कम है तो ये इसको, हाँ एकदम से रैंडम, एकदम रैंडम।
हाँ हाँ हाँ, मतलब अचानक से ऐसे आएंगे जैसे आपकी हेल्प कर रहे हैं। हाँ हेल्प कर रहे हैं जैसे।
तो मैं मैं पीछे मुड़ के देखा, हाँ क्या, तो कह रहा कि ये आपके बाल कम है ना, पहले मेरे भी कम थे, देखो मेरे बाल आ गए एक महीने के अंदर। मैंने कहा भाई कैसे आ गए, मेरे को भी बता, मेरे को भी इनसिक्योरिटी हो जाती है कई बार, तो मैं भी पूछने लग गया भाई क्या सीन था।
हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो उसने दो तीन ये ये नकारा नुकरा ऐसा करके कुछ तीन चार,
हाँ पता नहीं ऐसी ना, मतलब ना जल्दी जल्दी में उसने ऐसे तीन चार नाम बता दिए। फिर कह रहा आपको याद है, तो हमने कहा भाई तुमने तो इतनी जल्दी जल्दी बता दी कैसे याद है।
हम्म हाँ भाई
कह रहा आप लिख लो, इसने लिखने लगा। फिर कहता चलो मैं आपको शॉप ही दिखा देता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, जब मैं लिखने लगा तो एक और उसका दोस्त आ गया, वो कह रहा हाँ क्या, तो वो बोला अरे इसके भी देखो ये है वो है, तो इसको भी वो मैं बता रहा था।
हाँ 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 हाँ
तो दूसरा बड़ा बंदा इंटरेस्ट लेके, चलो मैं दिखाता हूँ दुकान आपको, मैं दिखाता हूँ दुकान आपको, मैं मैं ही दिलवा ही देता हूँ मैं।
हाँ ये तो मैंने कहा भी कि नहीं हम हम इंडिया से ले लेंगे। कह रहा नहीं इंडिया में नहीं मिलेगी, वो अरेबिक की है जड़ी बूटियाँ, यहीं पे मिलेगी आपको।
हाँ, और दूसरे वाला बंदा इतनी नौटंकी कर रहा कि अरे रहन देना अभी ये ले लेंगे अपने आप, ये ले लेंगे अपने आप।
हाँ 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 हाँ, मतलब ऐसे एक्टिंग कर रहे हैं जैसे कि वो हमारी मदद ही कर रहे हैं सच में, कि अपने आप ले लेंगे, जबकि वो पूरा का पूरा एक स्कैम था।
हम्म
तो हम तो बच गए उस चीज़ से क्योंकि हमें दिन में ही पता चला था और हमने गूगल पे भी पढ़ लिया था।
हम्म
अब दुबई तो देखो यार वैसे बहुत सेफ कंट्री है, बहुत हद से ज़्यादा कोई यहाँ पे क्राइम व्राइम नहीं होते ज़्यादातर, लेकिन इस तरह से धोखाधड़ी से लूटा जा रहा है लोगों को। और उस बंदे के मतलब एक तरह से लगा लो आप पचास हज़ार रुपये पूरे के पूरे चले गए, मतलब ट्रिप का जो पूरा खर्चा है वो वेस्ट हो गया पचास हज़ार। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखो, बचो इस चीज़ से। और अभी इन भाई साहब ने मेरा मेमोरी कार्ड तोड़ दिया, मतलब लॉक उसका लग गया था, मुंह से खोल रहे हैं जरा से मेमोरी कार्ड का लॉक। तो अभी हम फिर से मार्केट जा रहे हैं मेमोरी कार्ड खरीदने के लिए, और एक दो मार्केट और दिखा देंगे। आज पूरा दिन हमने होटल में बैठ के चिल किया, खाया है, बस आराम से बैठ के, ज़्यादा वो नहीं करा।
मज़ेदार था आज का दिन, क्योंकि कल डेजर्ट सफारी करके ना बहुत थक गए थे।
हाँ बहुत थक गए थे, पूरा दिन वो था।
मैं भी अपनी जो दो तीन वीडियो शूट नहीं की थी वो कर ली, सही टाइम पास हो गया।
हम्म
ये Lens बड़ा प्यारा है तेरा, Lens मेरे को लेना है, तेरा ले जाता हूँ।
Lens की क्वालिटी बताओ कमेंट सेक्शन में। यह है सिग्मा का sixteen M M F one point four, आपने वीडियो देख ली होगी इसकी ऑलरेडी। तो चलो भैया अब बाहर चलते हैं, बुर दुबई चलते हैं वापस से, और भी एक दो मार्केट्स में घूमते हैं। तो अभी हम एक स्टोर पे आए हैं जहाँ पर वन दिरहम से लेकर ट्वेंटी दिरहम के बीच में सोवेनियर्स या गिफ्ट्स वगैरह मिलते हैं। पूरे दुबई में ऐसे बहुत सारे ये शोरूम टाइप के बने हुए हैं या स्टोर बने हुए हैं। तो यहाँ से कुछ सोवेनियर्स ले जा रहा हूँ, जैसे बुर्ज खलीफा वगैरह और भी थोड़े बहुत मॉडल्स वगैरह जो याद की तरह। तो ये देखो आरसी कार्स वगैरह रखी है ट्वेंटी वन दिरहम, यानी कि सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज़ की। और ये छोटी आरसी कार है टेन टेन दिरहम की, यानी टू हंड्रेड की। ये देखो लैम्बोर्गिनी का कॉपी वर्जन, ये भी ट्वेंटी दिरहम है, यानी फोर हंड्रेड रुपीज़। इसके अलावा देखो इस तरह के बुर्ज खलीफा लिया है, ये टेन टेन दिरहम के, यानी कि टू हंड्रेड रुपीज़ का। ये मैं अपने टेबल पे रखूँगा सेटअप में। तो ये सारी चॉकलेट्स भी ले लिया हमने घर वालों के लिए और दोस्तों के लिए। <laughs> तो भाई पूरी दुकान में जितनी चॉकलेट्स थी वो हमने भर लिया है बैग में। कितने का बिल आया? चार सौ,
तीन सौ तीन सौ पच्चीस दिरहम।
थ्री ट्वेंटी फाइव दिरहम, मतलब सात हज़ार रुपये की चॉकलेट्स खरीद लिया हमने यहाँ पर। तो चलते हैं भैया यहाँ से पहले मार्केट में।
या
अब यही उठाएगा, इसी के चुल मच रही थी इतनी ले जाने की, ये देख लो।
भाई जिस जिसको चाहिए मेरे घर आ जाना, मैं दे दूंगा भाई, लोग के लिए लिए सबके लिए।
हाँ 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 एड्रेस भी एड्रेस भी बता दे।
अनमोल के घर पहुंच जाना।
<laughs> तो अभी मयंक ने इतना ज़्यादा सामान ले लिया कि इसके बैग में जगह नहीं है, तो इसको एक और बैग लेना पड़ रहा है यहाँ से। तो ये वाला बैग लिया हमने, ये देखो।
रहने दो, बिल बिल के ऐसे कराओगे।
तो ये पड़ा है फोर्टी फाइव दिरहम, यानी अराउंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। तो जितने पैसे ये बचा के ले जा रहा है उतना ये बैग में भी लुटा रहा है। तो अस्मा ट्रेडर्स के पीछे वाली गली में ही पाक लियारी रेस्टोरेंट है, यहाँ पर दुबई की बेस्ट बिरयानी मिलती है। अभी तो चिकन बिरयानी ख़त्म हो चुकी थी, मैंने दिन में खा ली थी, जो मैंने वीडियो में नहीं दिखाई पर लेकिन काफ़ी अच्छी थी। और इसने अभी लिया मटन बिरयानी। कैसी है भाई मटन बिरयानी? बढ़िया। टॉप। तो मटन बिरयानी भी अच्छी है। मैंने तो यहाँ पर कढ़ाई चिकन लिया था और बटर रोटी, बटर रोटी नहीं तंदूरी रोटी, तो इसका भी टेस्ट काफ़ी अच्छा था। मतलब पाँच छः दिन में हमने जितने भी पूरे दुबई में खाना खाया ना, इंडियन हो चाहे पाकिस्तानी हो, यहाँ का सबसे बेस्ट लगा अभी तक। हाँ, इसके अलावा यहाँ पर एक खीर ली है, जैसे अपने इंडिया में खीर होती है वैसी पाकिस्तान की खीर है, जाफरानी खीर। तो उस मेरे को तो अपनी इंडियन वाली खीर से भी काफ़ी अच्छी लगी। तो अभी हमने यहाँ पे भी खा लिया और पैक भी करवा लिया, होटल जाके रात को फिर से खाऊंगा। तो चलो भैया खा लिया है, बिल टोटल बना फोर्टी फाइव दिरहम, यानी कि नौ सौ रुपये के अराउंड दो जनों का। ठीक है, इनने कुछ ज़्यादा ही मंगवा लिया था, काम हम तीस दिरहम में भी चला सकते थे। तो फाइनली दुबई की ट्रिप जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, सारी शॉपिंग वगैरह सब ले लिया है। आपको बता ही दिया था शुरू में वीडियो के, जो स्कैम के बारे में बताया था वो भी चीज़ भाई साहब यहाँ पर अभी मेरे साथ होते होते रह गई। मतलब कि मैं यहीं से जा रहा था, बुर दुबई में ही थे अभी हम, क्योंकि तो एक और बंदा आया मेरे को कहता पिंपल्स की वजह से, तो कहता ये जो पिंपल्स आ रहे हैं ना ये लिवर के उसकी वजह से आ रहे हैं कुछ, और इसमें कुछ जड़ी बूटियाँ मिलती है अरेबिक, वो आप लो। तो हम तो समझ गए थे कि भैया वही सीन है पूरा का पूरा। तो मैं अभी कुछ देर उसका टाइम वेस्ट करता रहा थोड़ी देर, और फिर उसको भगा दिया था, मतलब हमने नहीं लिया ऑब्वियसली। तो यही है भाई, संभल के रहना, खास करके बुर दुबई में ही हो रहा है ये पूरा का पूरा सीन। तो अब जा रहे हैं हम होटल, मयंक रास्ते में उतरेगा, इसको कुछ सप्लीमेंट्स वगैरह लेने अपने, और जितनी शॉपिंग है वो सब होटल में जाके रखते हैं, पैकिंग करते हैं। कल सुबह निकलना है, शाम की फ़्लाइट है कल चार बजे की, तो एयरपोर्ट वही ग्यारह बारह बजे पहुंचना पड़ेगा। चलो भाई कुछ होगा तो बताता हूँ, वरना फिर होटल में जाके एंडिंग करेंगे। हाँ भाई, तो वापस आ चुका हूँ मैं होटल में अपने, और अभी इतनी सही चीज़ हुई ना हमारे साथ, जो हमारे टैक्सी ड्राइवर थे वो पेशावर Pakistan से थे, और भाई साहब हमारा थर्टीन दिरहम का बिल बना था, और उन्होंने लेने से ही मना कर दिए पैसे। उन्होंने मतलब हमने इतनी ज़बरदस्ती करी उनके साथ कि ले लो ले लो, उन्होंने नहीं लिए। तो मैंने बहुत बार पहले ही बोला जब मैं Kartarpur गया था, पाकिस्तानी लोग बहुत ज़्यादा बढ़िया थे नेचर वाइज, और यहाँ पर भी हमें बहुत अच्छे पाकिस्तानी लोग मिले थे।
जो कल हमारे साथ डेजर्ट सफारी में अहमद भाई थे, उन्होंने हमारे लिए वो पचास दिरहम का जो अब यहाँ का दुबई का शेख का जो कपड़ा सा होता है वो हम दोनों को फ्री में दिलवा दिया। मतलब पचास दिरहम का मतलब हो गया अराउंड हज़ार रुपये, हज़ार रुपये मेरे, हज़ार मयंक के। मतलब यार बहुत अच्छे होते हैं पाकिस्तानी लोग दिल से। बट यार टैक्सी वाले भैया को हम फिर भी ज़बरदस्ती दे आए पैसे, ऐसे किसी के पैसे मारने नहीं चाहिए। अब उन्होंने जितना भी इंसिस्ट किया हो कि नहीं लेने पैसे, लेकिन हम फिर भी ज़बरदस्ती उनको दे ही आए। आपको भी यही करना चाहिए, कभी कभी की बात ठीक रहती है, लेकिन कुछ लोगों के पैसे नहीं लेने चाहिए, आपको पूरे दे देने चाहिए। तो चलो भाई होटल में आ चुके हैं फाइनली, अब रेस्ट करते हैं, सारी पैकिंग वैकिंग करनी है, कल दिन में निकलेंगे। कल आपको मैं बताऊंगा वीडियो में कि टोटल मेरा खर्चा कितना हुआ दुबई का, और काफ़ी सारी प्लेसेस एक्चुअली रह भी गई है दुबई में घूमने के लिए, तो वो नेक्स्ट टाइम कवर करेंगे, कोई बात नहीं, देखी जाएगी। और काफ़ी लोग कमेंट में ये कहने वाले हैं कि भैया दुबई गए और गाड़ियाँ नहीं दिखाई, तो देखो यार मुझे गाड़ियों का शौक नहीं है सबसे पहली बात। और अगर आप गाड़ी रेंट पे लेते हो, दस पंद्रह हज़ार रुपये देते हो पर डे के गाड़ी के, जैसे फरारी लेते हो, तो मुझे नहीं लगता कि मुझे उस चीज़ में इंटरेस्ट है मैं बीस हज़ार दे के एक फरारी रेंट पे लूँ। मैं वही बीस हज़ार एक Lens में इन्वेस्ट करूँगा, जो आप अभी देख रहे हो कैमरा में क्वालिटी देखो कितनी अच्छी है। मेरा दिमाग कुछ अलग तरीके से चलता है, कुछ लोगों को गाड़ियों में घूमने का शौक है। एक्चुअली होता क्या है, जब आप अपने खुद के पैसे कमाने लगते हो ना और उनको खर्चने लगते हो, तो आप हर स्टेप ना बहुत सोच समझ के लेते हो, मतलब कि किस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए, किस चीज़ में नहीं करना चाहिए। तो सेम मेरे साथ भी है। आप लोग बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में आप किस तरह से सोचते हो ये चीज़ें, मतलब अगर आप आपका खुद का पैसा कमाते हो, देखो पापा मम्मी के पैसे उड़ा रहे हो तो मैं नहीं कह रहा उस चीज़ में, आप जो मर्जी करो, लेकिन जब आप खुद का कमाते हो तो आपको सौ बार सोचना पड़ता है कि मैं इस चीज़ में डालूँ पैसे या इस चीज़ में डालूँ। तो यही है मेरे साथ, मुझे कैमरा इक्विपमेंट्स में डालने थे, मैंने डाल दिए, मैंने गाड़ी रेंट पर नहीं ली। सेम केस मयंक के साथ था, उसने भी यही किया। तो सबकी अपनी अपनी सोच होती है। आपको कोई और यूट्यूबर गाड़ियाँ दिखा देगा, आप उनकी वीडियोस देख सकते हो, जो हमने दिखाया आप हमारा देख लो। चलो भैया फिर एंड करते हैं फटाफट से। Instagram पे आ जाओ, लास्ट वीडियो आने वाली है अगली, जिसमें खर्चा बता दूंगा आप कैसे बजट में कर सकते हो, टिप्स दे दूंगा बेसिकली कि दुबई में आपको क्या क्या टिप्स जो है वो लेनी चाहिए जिससे आप सस्ते में कर सको दुबई को। वैसे तो बहुत एक्सपेंसिव कंट्री है। ठीक है भैया, फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। मयंक अपने सप्लीमेंट्स खरीदने गया, मैं होटल आ गया, थक रहा था। चलो जी, बाय बाय।